गुड डे टो अल आफ यू, वेलकेम इन मैट्स क्लास और आज हम चर्चा करेंगे कुछ महत्वपूर्ण नोट्स के बारे में जो की एक्जामिनेशन की दिश्टी से काफी इंपोर्टेंट है जैसे कि अगर आपके पास क्वेस्टन आजाता है कि आपको एक ऐसा पेर लिखना है कि जिसको एड करके माइनस का कोई भी डिजिट जैसी माइनस का थिरी आए, एड करने पर माइनस थिरी आजाए और सब्ट्रेक्ट, अगर उसको आप सब्ट्रेक्ट करें तो minus का 4 आजाए इस step का अगर pair लिखने के लिए आता है तो आप तयार रहेंगे उसीज के लिए कि add करने पर minus में अगर आएगा तो इसका मनलग क्या होगा minus की digit बड़ी होगी बीच में sign plus का ही रहेगा और पीचे की digit क्या रहेगी छोटी रहेगी तो इस बात का विशेज जान देंगे आप कि जोड़कर आपका answer आना है minus में और अगर आप minus करें घटाएं तो घटाने के बाद भी आपका answer minus में आएगा तो यह मैंने आपको करा रखी है आप इनकी अच्छी दर से practice करेंगे और अगर आपको product निकालना है यानि की multiply करना है जैसे अगर दोनूर digit प्लस की है तो plus का sign तो होता नहीं है तो आपका answer plus में आ जाएगा और अगर एक digit plus की और एक minus की होगी तो तब आपका answer किसम आएगा minus में आएगा और अगर दोनूर digit minus की होगी यहनि की minus multiply minus जैसे minus का a है multiply में minus का b है तो आपका answer plus में आ जाएगा तिकी plus का sign नहीं लगता है और माइनस मल्टिप्लाई माइनस मल्टिप्लाई माइनस होगा तब भी आपका अंसर किसमा आना चीए माइनस महीं आएगा तो इस बात का भी से ध्यान रखना कि माइनस और माइनस दो बार होगा तो plus में आएगा और अगर minus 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 four time हो जाएगा तो plus में आएगा अगर minus plus होगा तो minus में आएगा और अगर minus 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 यानि कि उसके pair नहीं होगे three time होगा five time होगा तो आपका answer minus में आएगा और जैसे कि आपको verify करने के लिए दिया जा सकता है तो verify का मलब left hand side में जितना आएगा last answer वही answer आपका right hand side में भी आना चाहिए मानलो आपने कोई question solve गया और आपका left hand में मानलो 10 आया solve करके तो उसी के जो right hand में दिया होगा वहाँ भी आपको solve करके 10 ही आना चाहिए तो तभी वो verify होगा नहीं तो verify नहीं होगा और अगर आपको fractions दी जाती है solve करने के लिए तो fraction में आपको fraction का add कैसे करते हैं और fraction यानकी भिन और add कैसे करते हैं subtract कैसे करते हैं इस बात का विसे ध्यान देंगे अगर दोनों का denominator same होगा तो lcm होई रहेगा और अगर दोनों का denominator अलग-अलग होगा और वो दूसरे की table में नहीं आते होंगे तो उन दोनों को multiply करके उनका lcm निकालके आप उसको आगे बढ़ाएंगे और अगर mixed fraction add करने के लिए subtract में आती है तो सबसे पहले mixed fraction को क्या बना जाता है simple बना जाता है तो उसके लिए आप क्या करते हो जो नीचे denominator होता है by में उससे जो complete digit है उसको multiply करके जो उपर numerator होता उसको plus कर देते हैं माल लेजिए आपके पास 2 complete 1 by 2 है जब आप उसको multiply करोके तो 2 2 is up 4 और 1 हो गया 5 तो 5 by 2 आएगा तो ये बात का बिशे ज्यान देना कि अगर simple fraction है तो कोई दिक्कर नहीं है अगर mixed है तो पहले उसको simple बनाएंगे और अब अगर आपके लिए लिखने के लिए आजाता है कि चलो भई इनको exponential form में लिखो यानि कि घाट टांक की रूम में लिखो जैसे माल लिजिए a multiply a multiply a आगया अब a कितनी बार था आपका answer क्या आना चीए a multiply a multiply a है तो आपका answer आना चीए a तो a देगा जितने time था उतनी power लग जाएगी अगर वो 3 time होगा तो a के उपर 3 time power लग जाएगी अगर वो 5 time होगा तो a के उपर 5 power लग जाएगी समझ रहें जैसे अगर मानलो x multiply x multiply x कितनी बार आगया 4 time तो आपका answer आना चीए x की power 4 तो यह याद रखना और अगर इसका ठीक अपोजिट आ जाता है कि आपको लिखना है product form में और जैसे कि आपको मानलो दे रखा है 2 a square और इसको आपने लिखना है product form में तो कैसे लिखेंगे 2 a square था ना 2 तो 2 ही रहेगा बीच में sign लग जाएगा multiply गा a square है तो a square को आप क्या लिख सकते हैं a multiply a तो इस type का question भी आने की संभावना आपके उसमें रहती है और add the following जैसे आपके algebra है मान लिजी आपको a plus a plus a plus ऐसे करना है तो यानि की जो add करना है अगर same जी रोगी तो कोई आपस नहीं है अगर different है different होगी तो फिर क्या करेंगे जो एक जैसे हैं वो एक साथ आएंगे जैसे आगर मान लो question में a b है b b है c है तो a के साथ a b के साथ b और c के साथ c आएगा इस बात का विशे ध्यान देंगे और इस step का question भी आ सकता है कि आपको value दे रिखे है मान लीजे उसने बोल दिया कि a की value 2 है और फिर नीचे question दे देगा आपको कि 2 a plus इतना तो आपको क्या करना है जहां पर a लिखा होगा वहाँ पर उसकी value रख देंगे चाहे वो a लिखा हो x लिखा हो जो भी लिखा हो वहाँ पर उसकी value रख के और बीज में कोई भी sign नहीं होता है तो वो sign मान जाता है multiply का फिर check and verify आपको बता जी है मैंने की check and verify कैसे किया जाता है एक जैसी digit एक साथ आती है फिर उनको add या minus जो भी करना है उसके बाद उसको जो value आ जाएगी उसी को आप निकाल लेंगे और ये भी पुछा जा सकता है कि आपको cost price और selling price दी हो और आपको profit loss और profit और मला जानी की percentage percentage profit और percentage loss निकालनी है तो उसके लिए आपको percentage loss और percentage profit का formula पता होना चाहिए सबसे पहले आप अगर profit होगा तो SP मैंसे CP को minus करेंगे और अगर loss होगा तो CP मैंसे SP को minus करेंगे फिर percentage loss वाला या percentage profit वाला formula लगा देते हैं अगर loss होगा तो loss multiply 100 by CP होता है और अगर profit होगा तो बात का याद रखेंगे और अगर simple interest निकालने के लिए आता है तो उसके लिए आपको simple interest का formula पता होना चाहिए और simple interest का formula क्या होता है SI equal to P multiply R multiply T और by में 100 principle rate और time को multiply करके 100 से divide कर लेंगे आज पहले part वे नहीं बने रहिए पार टू में आपको बांकी जान कर दी जाएगी तो subscribe करना न भूले गुरू केस भी कर दो जाएगी